जै बंबं भोले, हम सब की रक्षा करना, जै सूर्य भगवान, हम सब को आरोग ये प्रदान करना राधे राधे जी, प्रदोश वरत की आप सब को बहुत सारी शुब कामनार प्रिमित्रो प्रदोश वरत यानि की त्रयोदशी का वरत शिवशक्ति को समर्पित वरत है हर माह में त्रयोदशी तिथी यानि की तेरावा दिन दो बारा दी है अन्य वरतों से विभक्त त्रयोदशी का महत्व उसके वार के अनुसार होता है आज रविवार है तो आज का प्रदोश्वरत रवी प्रदोश्वरत कहलाता है रविवार को आने वाला यह प्रदोश्वरत स्वास्त की दृष्टी से बहुत महत्व पूर्ण माना गया है इस वरत में पूजन सूर्यास्त के समय करने का महत्व है यह वरत करने वालों की स्वास्ती से समंधित परेशानियां दूर होती हैं आज के स्थितियों में हम सब को अच्छे स्वास्ती का वर्दान चाहिए अभी हम सुनेंगे रवी प्रदोश्वरत की कथा कथा अनंतर हम रवी प्रदोश्वरत पर किये जाने वाले कुछ सरल महा उपाय के बारे में जानेंगे रवी प्रदोश्वरत की कथा एक समय सर्व प्रानियों के हितार्थ परम पावन भगीरती के तट पर रिशी समाज द्वारा विशाल गोश्थी का आयोजन किया गया इस सभा में व्यास जी के परम शिश्य पुरान वेता सूथ जी महाराज हरी कीर्दन करते हुए पधारे सूथ जी को आते हुए देखकर शौनकादी अठासी हजार रिशी मुनियों ने खड़े होकर दंडवत प्रणाम किया महाग्यानी सूथ जी ने भक्तिभाव से रिशियों को हृदे से लगाया तथा आशिरवात दिया विद्वान रिशिगन और सब शिश आसनों पर विराजमान हो गए शौनकादी रिशी ने पूछा हे पूजयवर महामते कृप्या यह बताने का कष्ट करे कि मंगल प्रत कष्ट निवारक यह वरत सबसे पहले किस ने किया और उसे क्या फल प्राप्थ हुआ श्री सूथ ची बोले आप सभी शिव के परम भक्त हैं आपकी भक्ती को देखकर मैं वरती मनुश्यों की कथा कहता हूँ ध्यान से सुनो रवी प्रदोश कथा एक गाव में अतिदीन प्रामन निवास करता था उसकी साथ फीस्त्री प्रदोश वरत किया करती थी उसे एक ही पुत्र रत्न था एक समय की बात है वह पुत्र गंगास नान करने के लिए कया तुरभा के वश मार्प में चोरो ने उसे घेर लिया और वे कहने लगे कि हम तुम्हें मारेंगे नहीं तुम अपने पिता के गुप्त धन के बारे में हमें बतला दो बालक दीन भाव से कहने रगा कि बंध हूँ हम अत्यंत दुखी दीन हैं हमारे पास धन कहा है तब चोरो ने कहा कि तेरे इस पोटली में क्या बंधा है बालक ने ने संकुच कहा कि मेरी मा ने मेरे लिए रोटिया दी है यह सुनकर चोरो ने अपने साथियों से कहा कि साथियों यह बहुत ही दीन दुखी मनुश्य है अतहा हम किसी और को लूटेंगे इतना कहकर चोरो ने उस बालक को जाने दिया बालक वहां से चलते हुए एक नगर में पहुँचा नगर के पास एक बर्गत का पेड़ था वह बालक उसी बर्गत के व्रिक्ष की चाया में सो गया उसी समय उस नगर के सिपाही चोरों को खोचते हुए उस बर्गत के व्रिक्ष के पास पहुँचे और बालक को चोर समझ कर बंदी बना राजा के पास ले गए राजा ने उसे कारवास में बंद करने का आदेश दिया ब्रामनी का लड़का जब घर नहीं लौटा तब उसे अपने पुत्र की बड़ी चिंता हुई अगले दिन प्रदोशुरत था ब्रामनी ने प्रदोशुरत किया और भगवान शंकर जी से मन हे मन अपने पुत्र की कुशलता की प्रार्थना करने लगी भगवान शंकर जी ने उस ब्रामनी की प्रार्थना से विकार कर ली उसी राद भगवान शंकर जी ने उस राजा को स्वपन में आदेश दिया कि वह बालक चोर नहीं है उसे प्रातरकाल छोड़ दे अन्य था उसका सारा राज्य वैभव नश्ट हो जाएगा प्रातरकाल राजा ने श्वजी की आग्या नसार उस बालक को कारवास से मुक्त कर दिया बालक ने अपनी सारी कहानी राजा को सुनाई सारा वृत्तान सुनकर राजा ने अपने सिपाहियों को उस बालक के घर भीजा और उसके माता पिता को राज दर्बार में बुलाया उसके माता पिता बहुत ही भैभीत थे राजा ने उन्हें भैभीत देकर कहा कि आप भैभीत ना हूँ आपका बालक निर्दोश है राजा ने ब्राह्मन को पांच गाओ दानमी दिये जिससे कि वे सुख पूर्वक अपना जीवन व्यतीत कर सके भगवान शिवजी की कृपा से वह ब्रामन परिवार आनन से रहने लगे इती रवी प्रदोश वरत कथा प्रियमित्रों सूर्य प्रदोश का वरत करके भवश्य में उत्तम स्वास्ति का आशरवान भगवान शिवजी और सूर्य नारायन भगवान देते हैं अब जानिये प्रदोश वरत मनानी की विधी प्रदोश वरत के दिन प्राता सूर्य योदे से पूर्व उठना चाहिए नित्य कर्मों से निवरत होकर भगवान श्री भोलेनात का निरंतर स्मरन करते रहें इस वरत में आहार नहीं लिया जाता है पूरे दिन उपवास रखने के बाद सुर्यास्त के एक घंटे पहले स्नानादी कर श्वेत वस्त्र धारन किये जाते हैं प्रदोश वरत की पूजा शाम के साड़े चार बजे से लेकर शाम के साथ बजे के बीच की जाती है अपने घर में पूजा स्थल को गंगा जल या स्वच जल से शुथ करने के पसचात हो सके तो गार के गोबर से लेपना चाहिए और मंडब तयार करना चाहिए चाहे तो आप यह पूजा शिव मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं मंडब में पांच रंगों का उप्यो करते हुए रंगोली बनाने चाहिए क्योंकि पांच संख्य भगवान भोले नात को अदिप्रिया है पूजिन की सभी सामगरी एकतरत कर लें उत्तर पूर्वदिशा की और मुख करके बैठ जाएं और ओम नमह शिवाय का जाप करते हुए भगवान शिव जी को जल जड़ाएं इस दिन भगवान शंकर जी, माता पार्वती, श्री गनेश जी और नंदी जी को पच्चामरत व गंगाजल से स्नान करवाना चाहिए इसके अनंतर बेल पत्र, गंध, अक्षत, फूल, धूप, दीप, नैवेधी यानि भोग लगाना चाहिए फल, पान, सुपारी, लॉंग, वा इलाइचियादी अर्पित करना चाहिए भगवान शुजी की सोला तरह की सामगरी से ही पूजा करनी चाहिए इसके बाद आठ दीपक अलग-अलग दिशाओं में जलाना चाहिए और दीपक रखते समय हर प्रतिक बार प्रनाम करें कथा सबापती के बाद हवन समागरी मिलाकर ग्यारा, एक्केस या एकसो आठ बार ओहुम हरीम क्लीम नमहा शिवार स्वाहा मंत्र से आहूती दे इसके बाद शिवजी की आर्ती करें फिर उपस्थित जनों सभी में प्रसाद वित्रित करें इसके बाद ही भोजन करें भोजन में केवल मीठी समागरीयों का उप्योग करें आए मित्रों, अब प्रदोश वरत की उध्यापन विधी जाने इस वरत को 11 या फिर 26 त्रयोदशियों तक रखने के बाद वरत का उध्यापन करें वरत का उध्यापन त्रयोदशी तिधी पर ही करें उध्यापन से एक तन पूर्व श्री गनेश ची का पूजन किया जाता है पूर्व राथरी में कीरतन करते हुए जागरिन किया जाता है प्रातर जल्दी उठकर मंडब बनाकर मंडब को वस्तरों और रंगोलियों से सजाया जाता है ओम उमा सहित शिवाय नमहा मंत्र का जाप करते हुए हवन किया जाता है हवन में आहुती के लिए खीर का प्रयोग किया जाता है हवन समाप्त होने के बाद भगवान भोलेनाची की आर्ति करे और अंत में ब्रामनों को भोजन कराया जाता है अब जाने एक खास उपाय जो रवी प्रदोश्वरत के दिन किया जाए तो उत्तम स्वास्त धन लाब और यश किर्थी और पदोनती में बढ़ोतरी प्राप्त होते है आज के प्रदोश्वरत के पूजा के शुप मुहुरत में आप पूर्व दिशा की तरफ मुह करके लाल आसन पर बैठें तथा एक तांबे के लोटे में जल भर कर रखें यदि संभव हो तो शुथ तांबे के दिए में गाय का घी भर कर कलावे की बाती लगा कर प्रजवलत करें अन्यता साधारन मित्टी के दिए को ही प्रजवलत करें तामबे का लोटा व तामबे के दिये का प्रयोग इसलिए कहा गया है क्योंकि यह सूर्य नारायन के प्रियधातु हैं अब भगवान गनपती जी को नमस्कार करें तथा अपने घर में धन संपतिवा आरोग्य के लिए भगवान सूर्य नारायन से प्रार्थना करें इसके पस्चाद भगवान उमा महिश्वर का ध्यान कर प्रार्थना करें इस तरहां ही उमानाथ कर्ज दुर्भाग या दरित्रता भै रोग वसमस्त पापों का नाश करने के लिए आप पार्वती जी सहित पधार कर मेरी पूजा सुईकार करें महा मृतिन जय मंत्र का जाप अवश्य ही करें कम से कम अठारा बार या हो सके तो 108 बार आज आप अवश्य समय निकाल कर करें ओम त्रयम बकम यजामहे सुगंधिम पुष्टे वर्धनम उरवारुकमे वबंधनात बृत्य और मोक्षी अमामरतात इस मंत्र का अर्थ है हम त्रिनेत्र को पूजते हैं जो सुगंधित हैं हमारा पोशन करते हैं जिस तरह फल शाखा के बंधन से मुक्त हो जाता है वैसे ही हम भी मृतियो और नशवर्ता से मुक्त हो जाएं पूजा के बाद अपने पिता या पिता की उम्र के समान व्यक्ति के चरंस पर्ष करे जोतर शास्तर में सूर्य को पिता के कारक कहा गया है इसलिए पिता जी या पिता के समान लोगों को समान देना हमारी कुंडली में सूर्य को और मजबूत बनाता है सूर्य को सध्रड करने का यही सबसे उत्तम मार्ग है इसके अतरक्त आज आप नमका सेवन बिलकुल ना करें मीठा भोजन कर सकते हैं जैसे की दल्या हो या ओच्छो उसमें चीनी मिला कर खाएं या स्वास्ति के लिए भी बहुत अच्छा है और इस बड़ती गर्मी के मौसम में भी शरीर को यह ठंडा रखता है फला हर अवशही कर सकते हैं इसके अतरक्त नीतरहीन लोगों को दान करने से सूर नारान बहुत ही जल्द प्रसन होते हैं प्रियमित्रो ये है आज का वीडियो आशा है आपको अच्छी लगी जाते जाते आपको एक सज्जन अनुस्मारक इस वीडियो को लाइक, कमेंट और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें हमारे यूट्योब चैनल पवित्र वचन को सब्सक्राइब करें हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जै बम बम भोले